हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बनाएंगे kabuli Chane ki sabji जो सबकी फेवरेट होती है और बनाने में लगे हैं ओनली 50 मिनट्स। एक साथ मसाले को फ्राई करके हमने इतनी स्वादिष्ट सब्जी रेडी की है ना कि आपके मुंह में तो पानी आ रहा है और मेरे मुंह में भी आ रहा है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं, लेकिन वीडियो को आप एंड तक देखेंगे ना तभी पता चलेगा कि ये सब्जी हमने कैसे बनाई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं kabuli चने को हमने ओवरनाइट सोक करने के लिए रख दिया था और मेज़रमेंट में ये टू कप थे, तो साइज़ में ये फूल कर बड़े हो गए हैं और मैं आपको दिखाती हूँ ये अच्छे से इन्होंने पानी को सोक कर लिया है। तो यहाँ पर पानी को रिमूव कर देंगे। अब cooker को हमने गैस पर रख दिया है और साथ ही में वन फोर्थ कप ऑयल डाल दिया है और गैस की फ्लेम को लो मीडियम पर सेट कर दिया है और साथ ही में वन स्पून जीरा, वन स्पून राई और साथ ही में वन फोर टी स्पून हींग डाल देंगे। और सूखे मसालों में यहाँ पर हमने वन फोर टी स्पून काली मिर्च, वन फोर टी स्पून लौंग, एक तेज पत्ता, दो बड़ी इलायची होती है ना, इनको मैंने इंस्टेंट ही क्रश करके डाला है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इंस्टेंट क्रश करके यहाँ पर डाल दिया है। और साथ ही में नीम पत्ते डालेंगे, जो ड्राई नीम पत्ते होते हैं ना, सूखी नीम पत्तियाँ, वो डाल देंगे। यहाँ एकदम हरी भरी है और साथ ही में दो जो सूखी लाल मिर्च होती है वो भी डाल देंगे। यहाँ पर अब है मसालों की बारी। अब साथ ही में टू टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर और वन टेबल स्पून धनिया पाउडर डाल देंगे और साथ ही में वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे और वन फोर्थ कप पानी डाल देंगे और अच्छे से मसालों को फ्राई होने देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑयल भी अच्छे से गर्म हो गया है और साथ ही में वन स्पून नमक डाल देंगे और सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब गैस की फ्लेम को यहाँ पर हमने लो पर सेट कर दिया है और वन फोर टी स्पून काला नमक, वन फोर टी स्पून सौंठ का पाउडर और वन फोर्थ कप पानी डाल देंगे और सभी मसालों को अच्छे से फ्राई होने देंगे। धीरे धीरे आप नोटिस कीजिएगा ये ऑटोमेटिकली अपना कलर छोड़ने लग जाएगा और लगातार चलाते रहने से आप देखिएगा कलर एकदम शानदार आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कलर आ गया है और यहाँ पर हम सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करते हुए लगातार चलाते जा रहे हैं। Chane ki sabji बनाएं और चना मसाला ना डालें ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो यहाँ पर हमने एक बाउल में टू टेबल स्पून चना मसाला डाल दिया है और इसे साइड में रख दिया है। अब थोड़ा सा मसाला अच्छे से फ्राई होने लगा है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑयल भी छूटने लगा है। तो थोड़ा सा ऑयल हम बाहर निकाल लेंगे, एक बाउल में निकाल लेंगे गार्निशिंग के लिए। तो मैंने इस तरह से गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा मसाला बाउल में निकाल लिया है और सारा जो मसाला है ना उसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। और जो हमने चना मसाला लिया था उसमें थोड़ा सा पानी डालकर अच्छे से मिक्स करके cooker में डाल देंगे और cooker में डालकर अच्छे से इसको फ्राई कर लेंगे। मसाला भी हमने cooker में डाल दिया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और डालने के बाद अच्छे से मिक्स करके हम जो चने हमने लिए थे ना वो डाल देंगे। तो यहाँ पर हमने सारे चनों को cooker में डाल दिया है और अच्छे से मसालों को रोटेट करते हुए चने में अच्छे से फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से उलट पुलट करके सभी मसालों को चने में लगाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चने पर सारा मसाला आ चुका है।
अब साथ ही में यहाँ पर टू थर्ड कप पानी डाल देंगे। तो यहाँ पर हमने टू थर्ड कप पानी डालकर अच्छे से मिक्स कर दिया है, पर लग रहा है यहाँ पर पानी की क्वांटिटी कम है तो साथ ही में यहाँ पर टू थर्ड कप पानी और डाल देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं पानी डालने के जस्ट पास कलर और भी ज़्यादा शानदार आया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं cooker के ढक्कन को इस तरह से बंद कर देंगे और दो से तीन सीटी ले लेंगे। तो यहाँ पर हमारी गैस की फ्लेम अभी मीडियम और हाई पर सेट है। चार से पाँच सीटी आने के बाद गैस की फ्लेम को हम लो पर सेट कर देंगे। लो पर सेट करने से क्या होगा ना, जो चना है ना वो स्टीम में अच्छे से पक जाएगा, कहीं से भी वो हार्ड नहीं रहेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सीटी भी यहाँ पर आ गई है और सीटी आने के बाद इसमें हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और ऑफ़ होने के बाद जल्दीबाजी बिल्कुल भी नहीं करेंगे, स्टीम पूरी निकलने देंगे, उसके बाद ही हम cooker के ढक्कन को खोलेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं मसाला पूरी तरह से रोटेट हो गया है और जो स्टीम में है ना वो जो चने हैं ना वो पक भी गए हैं। मैं आपको पास से दिखाती हूँ और तोड़ कर दिखाती हूँ। तो ये अच्छे से प्रेस हो गया है, यानी चना अच्छे से पक गया है और पानी भी बिल्कुल भी कम नहीं है। तो यहाँ पर कभी कभी क्या होता है, ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि पानी थोड़ा कम रह जाता है तो जो चने हैं ना वो चिपक जाते हैं। हम थोड़ा सा पानी डालकर एक बार और इसको क्लोज़ कर देंगे और क्लोज़ करने के बाद क्या है ना, आप देख सकते हैं अच्छे से स्टीम में क्या शानदार वाला कलर आया है। मैं आपको पास से भी दिखाती हूँ, लग रही है ना एकदम मस्त वाली सब्जी, बहुत ही delicious, बहुत ही टेस्टी, भाई मार्केट से भी बढ़िया वाली सब्जी हमने रेडी कर ली है, वो भी cooker में। cooker में आप देख सकते हैं इसमें थोड़ा सा पानी का रेशा है, तो हम थोड़ा स्टीम में खुले में ही इसे पकाएंगे। खुले में पकाने से क्या होगा ना, जो पानी है ना वो उड़ जाएगा। और साथ ही में यहाँ पर हमने दो जो हरी मिर्च है ना उसको चॉप करके पहले से ही रख लिया था, वो डाल देंगे और एक नींबू का रस डाल देंगे और अच्छे से सभी को मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद क्या होगा ना, जो खटाई डाली है हमने या नींबू की, वो अच्छे से इसमें पैर जाएगी। तो पैरने के बाद आप देख सकते हैं थोड़ा सा पानी का रेशा और है, तो इसको थोड़ा सा और पकाएंगे खुले में। और जो रवा रवा है ना चने का, वो फूल चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये थोड़े से और ड्राई करने हैं हमें। तो ड्राई करने के बाद आप देखिएगा इसका कलर एकदम नेचुरल है। तो पूरा पानी हमने यहाँ पर सुखा लिया है और सुखाने के बाद इसे हम सर्व करेंगे। सुखाने के बाद आप सर्व करने से देखना इतना टेस्टी है ये, बहुत ही delicious सब्जी बनकर रेडी है। तो इस तरह से आप सर्व करिए, बहुत ही मज़ा आएगा खाने में और खिलाने में। तो यहाँ पर इस तरह से हमने सर्व कर लिया है। जब भी आपके गेस्ट आने वाले हो तो इस तरह से सब्जी बना सकते हैं और लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं और टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हैं। और जब भी पिकनिक जाने का मूड हो ना तो इस तरह से सब्जी बनाएं। ड्राई सब्जी बहुत ही अच्छी रहती है पिकनिक में और लंच बॉक्स में, because जो झोली वाली सब्जी होती है ना वो हम दे नहीं सकते हैं क्योंकि फैलने का डर रहता है। तो इस तरह से सब्जी बनाकर देंगे ना बच्चों को भी तो बहुत पसंद आएगी। है गार्निश करने की बारी, तो इस तरह से हमने नींबू को कट कर लिया है। तो इस तरह से इसे गार्निश करेंगे और जो हमने मसाला फ्राई करके रखा था ना वो भी सब तरफ फैला देंगे। तो इस तरह से हमने गार्निश किया है लाल मिर्च और मसाले से। कितने शानदार वाले चने बने हैं ना, मज़ा आ जाएगा। आपने इसे एक बार ट्राई किया ना एक बार आप ट्राई करेंगे तभी पता चलेगा। तो फटाफट से ये मेरी रेसिपीज़ को ट्राई करें और फीडबैक में मुझे यही बताएँ कि आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी।